ईमानदारी से जिस परिवार में रामचरितमानस का नित्य गायन होगा, नित्य सत्संग होगा ईमानदारी से, तो हमारा पक्का दावा है, ये गारंटी है कि उस घर में कभी कलह और क्लेश प्रवेश कर नहीं सकता, उस घर के भीतर कलयुग घुस नहीं सकता।
यमुना जी की बलिहारी।
स्नान पापनाशनी, ठीक उसी प्रकार से रामचरितमानस के संबंध में भी यही समझना चाहिए। ये राम जी का चरित्र कैसा है? बुध विश्राम सकल जन रंजनी, बुध विश्राम सकल जन, राम कथा कली कलुष विभंजनी, राम कथा कली कलुष विभंजनी। कली कलुष क्या है? कली कलुष है लड़ाई झगड़ा। लड़ाई झगड़ा को ही कली कलुष कहते हैं। कली माने कलह, कलिश्च कलह प्रियः। कलयुग माने क्या होता? कलह युग। कलयुग माने कलह युग। एक बात बड़ी सुंदर है, कलयुग जो है महात्माओं से खार खाए बैठा है, क्योंकि भगवत शरणागति के बल से, गुरु कृपा के बल से, नाम महाराज के बल से कलयुग की दाल उन महापुरुषों पर, दिव्य जो पूज्य गुरुदेव भक्तमाली जी की कोटि के महापुरुष हैं, उन महापुरुषों पर कलयुग की दाल गलती नहीं है। तो कलयुग खार खाए बैठा बैठे रहते हैं कलयुग महाराज के, अरे तब वे आसपास वालों के ऊपर पर अपना प्रभाव डालते हैं। बोलो भक्तवत्सल भगवान की जय। और ये बात बिल्कुल पक्की है, हजारों लाखों की भीड़ में भी भगवान के भक्त संत महात्मा अकेले ही होते हैं, क्योंकि उनके अंतःकरण की जो दिव्य भाव की धारा है उसकी अनुभूति अंतर्यामी भगवान के अतिरिक्त और कोई कर नहीं सकता।
हम यदि किसी महत्पुरुष के साथ अपने अंतःकरण को मिला देंगे, अपने चित्त को मिला देंगे, तो उनके चित्त की जैसी अवस्था है, बिना किसी साधन के हमारा चित्त वैसा ही बन जाएगा। यदि हमारा चित्त वैसा नहीं बना है तो ये बात बिल्कुल पक्की समझ लो कि हमने अपना मन उनके मन के साथ नहीं मिलाया, हमने अपनी बुद्धि उनकी बुद्धि के साथ नहीं मिलाई, हमने अपना चित्त उनके चित्त के साथ नहीं मिलाया, हमने अपना अहम उनके अहम के साथ नहीं मिलाया। इसीलिए कलयुग की दाल गलती है। फिर राग द्वेष, अहंकार, ऊंच नीच की भावना, कलह क्लेश, ये सब चीजें व्याप्त होने लग जाती हैं। पर सबके सब एक साथ श्री राम जी के इस दिव्य चरित्र का आश्रय लें तो राम कथा कलि कलुष विभंजनी, राम जी की कथा कलि कलुष को भंजन नहीं विभंजनी, विभंजन माने विशेष रूप में नष्ट करने वाली। ईमानदारी से जिस परिवार में रामचरितमानस का नित्य गायन होगा, नित्य सत्संग होगा ईमानदारी से, तो हमारा पक्का दावा है, ये गारंटी है कि उस घर में कभी कलह और क्लेश प्रवेश कर नहीं सकता, उस घर के भीतर कलयुग घुस नहीं सकता। आप लोग कहेंगे कोई उदाहरण बताओ। सुनीता जी बैठी हैं, जब पहली यात्रा में पूज्य गुरुदेव भक्तमाली जी महाराज दमोह में पूज्य पंडित श्री शिवशंकर जी दीक्षित जी दादाजी के यहाँ जब पहली यात्रा में महाराज जी पधारे, और उस समय सुदामा कुटी के बड़े पुजारी जी पूज्य श्री रामचंद्र दास जी महाराज भी, बड़े पुजारी जी भी गए थे। आप लोगों में से कई लोग हैं उनको स्मरण होगा। महाराज जी की पहली यात्रा थी, किस सन में हुई वो हमको सन याद नहीं है, सन हमको याद नहीं है किस सन में हुई, इनको प्रभुदास जी को पता होगा, नहीं है पता है? बानवे में, तिरानवे में ये बता रहे हैं, प्रभुदास जी बता रहे हैं उन्नीस सौ तिरानवे में, तिरानवे में महाराज जी की पहली कथा हुई। तो उस घर में महाराज जी पधारे तो वहां दादाजी के यहाँ तीन समय सत्संग होता था। रात्रि को लाडली लाल जी के सामने रोज राम कथा होती थी, मानस जी की कथा होती थी, दादाजी कहते थे। और सवेरे सवेरे चार बजे से कीर्तन शुरू हो जाता था। श्रीमन नारायण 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 हरि, हमारे लिए देर प्रभु काहे को करी। श्रीमन नारायण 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 हरि, हमारे लिए दे प्रभु काहे को करी। अनेक भक्तों के देर ना करी प्रहलाद भगत को, देर ना करी प्रहलाद
भगत को।
खंभ फार प्रगटाए हरि। हाँ खंभ फार प्रगटाए
हरि।
हमारे
प्रभु
श्रीमन नारायण नारायण।
प्रभु काहे को करी।
ऐसे अनेक भक्तों का फिर कीर्तन महामंत्र का होता था। और फिर शाम को महाराज जी की भक्तमाल की कथा, राम को शाम को रामचरितमानस की, सवेरे थोड़ी देर भागवत जी का भी सत्संग होता था। तो महाराज जी कहते थे, महाराज जी के शब्द हैं, महाराज जी कहते थे पंडित जी इस घर में कलयुग घुस नहीं सकता। क्या? इस घर में कलयुग घुस नहीं सकता। और पूज्य दादाजी की उपस्थिति के काल में वस्तुतः घर का ऐसा वातावरण था कि लगता था कि इस लाडली लाल जी की इस कुंज के बाहर कलयुग हो सकता है, इसके भीतर कलयुग का प्रवेश नहीं। ये सत्संग की महिमा। इसलिए राम कथा कलि कलुष विभंजनी, ईमानदारी से आप आश्रय लेंगे तो आपके भीतर कली नहीं रहेगा, कलह नहीं रहेगा। और महाराज जी रामचरित मानस का एक एक अक्षर राम जी का स्वरूप है, इसलिए काटा पीटी नहीं करना चाहिए, पन्नों को मोड़ना नहीं चाहिए, बड़े आदर के साथ इस ग्रंथ रत्न को रखना चाहिए। और गाना भी बड़े सावधानी से, माने इसकी कथा भी बड़े सावधानी से करनी चाहिए। जे गावही यह चरित संहारे, ते यही ताल चतुर रखवारे। सदा सुनहि सादर नर नारी, ते सुरवर मानस अधिकारी। रामचरितमानस के अधिकारी वही हैं जो आदर पूर्वक श्री रामचरितमानस का श्रवण करते हैं।
यमुना जी की बलिहारी।
श्री वल्लभ विठल गिरधारी, यमुना जी की बलिहारी।
वल्लभ विठल गिरधारी, यमुना जी की बलिहारी।
श्री वल्लभ।